Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे Till Ki Papdi. ये बहुत ही मज़ेदार बनी हुई है। आप इसे बहुत ही आसान तरीके से सिर्फ दो चीज़ों से बनाकर तैयार कर सकते हो। मैं इसे आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी और ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हो। ये देखिए, तो इस तरह से आप भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हो। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम तिल लेंगे और चीनी। तो यहाँ पर हमने तिल और चीनी की क्वांटिटी जो है कि बराबर रखी हुई है। आप चीनी की जगह गुड़ भी ले सकते हो। और सबसे पहले तिल को अच्छे से साफ़ कर लेना है ताकि इसमें कोई कंकड़ वगैरह या फिर धूल मिट्टी ना रहे। आप इसे अच्छे से साफ़ कर लीजिए, धुल लीजिए, सुखा लीजिए, उसके बाद ही इसे बनाइए। या फिर आप चाहें तो मार्केट में धुले हुए तिल भी मिलते हैं, तो आप वहाँ से आ, मतलब इस तरीके से देख कर लीजिए कि आ, मतलब साफ़ सुथरी अच्छी तिल मिले। और यहाँ पर हमने एक चकला लिया है, इस पे लगाएंगे घी। तो सबसे पहले ये तैयारी करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि बाद में हमें टाइम नहीं मिलता है। और यहाँ पर हमने बेलन में भी थोड़ा सा घी लगा लिया है और इसे हम साइड में कर देंगे। इसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इस पर हम एक बर्तन चढ़ा देंगे। तो बर्तन जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें तिल डालेंगे। और यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, हाई बिल्कुल नहीं करना है। और इसे हम इस तरह से चलाते रहेंगे। इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तिल जो है जब भून जाती है तो अच्छे से फूल जाती है, क्रिस्पी हो जाती है और इसे भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए, इस तरह से इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तिल जो है उसका कलर चेंज हो गया है, ये देखिए, और ये अच्छे से फूल भी गई है। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तिल फूली हुई है। और इसके बाद हम इसमें चीनी डालेंगे। तो चीनी और तिल की क्वांटिटी जो है हमने सेम रखा हुआ है। इसमें हमने बिल्कुल भी पानी, घी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ चीनी हमने इसमें डाला है। और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखना है, हाई बिल्कुल नहीं करना है। शुरू में आपका गैस का फ्लेम जो है कि बिल्कुल लो रखना है। और चीनी जैसे जैसे मेल्ट होने लगे लो से थोड़ा सा तेज़ कर देना है। ये देखिए यहाँ पर चीनी जो है बहुत ही अच्छे से पिघल गई। इसमें थोड़े थोड़े से लम्स हैं, तो इसे हम इस तरह से चलाते हुए इसकी जो गुठलियाँ हैं उसे अच्छे से पिघला लेना है। ये देखिए चीनी जो है अच्छे से कैरमलाइज हो गई है। अब हम इसमें तिल डाल देंगे जो हमने भून कर रखा हुआ है।
ये देखिए गैस का फ्लेम जो है कि मीडियम ही रखना है आपको, हाई नहीं रखना है। और तिल्ली जो है अच्छे से मिक्स हो गई है। ये देखिए अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और तुरंत ही हम इसे चकले पर डालेंगे। इस तरह से आपको इसका मिक्सचर जो है पतला लग रहा होगा, लेकिन ये जैसे ही ठंडा होता है यानी कि इस चकले पर डालते ही ये अपने आप ही सेट होना शुरू हो जाता है। ये देखिए इस तरह से। तो अब हम इसे फटाफट से बेलेंगे, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगाना है, नहीं तो ये जो है कि अपने आप ही सेट हो जाता है तो बेलने में दिक्कत हो जाती है। इसकी थिकनेस जो है आप अपने हिसाब से रख सकते हो, जितना मोटा पतला बनाना चाहते हो उस हिसाब से इसे बना सकते हो। आप जितना पतला बेलोगे उतना ही ये पतला बनेगा, लेकिन आपको यहाँ पर बहुत ही फटाफट बेलना है। ये देखिए बेलते बेलते ही ये सेट हो गया है, इसकी आवाज़ सुन सकते हो। इसे सेट होने में ज़रा सा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए बहुत ही आसानी से ये निकल भी आता है, इसे निकालने में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। बहुत ही अच्छी ये Till Ki Papdi बनी हुई है। ये देखिए इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा कि कितनी ये परफेक्ट बनी हुई है। इसकी थिकनेस जो है अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने इसे थोड़ा सा मोटा रखा हुआ है, आप चाहें तो थोड़ा सा इसे पतला भी बना सकते हो, जैसा आपको पसंद हो मोटा पतला आप अपने हिसाब से बना सकते हो। और बहुत ही अच्छी हमारी Till Ki Papdi बनकर तैयार हो गई है। और हमारा ये तरीका आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और ये देखिए, अगर आप इसे गुड़ से बनाना चाहते हैं, हम उससे सीखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको इसे गुड़ से भी बनाना बताऊंगी। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।